कि नमस्कार बच्चों आपका स्वागत है आपकी मैंट्स क्लास में आज हम लोग पढ़े हैं क्लास 5 के मैंट्स में चैप्टर डज इट लूग दा सेम और इस चैप्टर में आज हम दो चीज़ां सिखेंगे नमबर बन मिरा हाफ लाइन या लाइन ओफ शिमेट्री एंड नमबर टू तिंग हाफ अटर्ण ओफ ए सेप इसी शेप को हाफ टर्ण करने पर वो कैसा दिखेगा यह चीज तो यह दो चीज़ें आज में को पढ़नी है आज की टॉपिक में तो जो पहली चीज़ है मिरा हाफ लाइन और लाइन ओफ सिमेट्री तो आप इसको पहले कुछ इसके बारे में पढ़ चुके हैं याद है आपको क्लास थ्री में आपने मैस के फर्स्ट चेप्टर में की स्टोरी पढ़ी थी टिप फॉर टैट जिसमें एक पेंटर था जो ब्राइंग्स बनाता था पेंटिंग्स बनाता था तो अमीना नापके एक गार्ड थी इसने अपनी पोर्ट्रेट बनाने को उसको दी थी और उस पेंटर ने उसको जो पोर्ट्रेट बना कर दी तो वो उसकी हाफ पोर्ट्रेट बना कर दी थी और उससे कहा कि ये लो आपके पोर्टेट बन गई है अब मैं आप हमारा 200 रुपीज दे दो तो अमीना लिया उससे कहा कि ये तो आधी इमेज है मैं इसका पूरा पैसा कैसे दो तोला कोई बात नहीं आप इस इमेज को मिरर में लगा कर देखी है और ये आपको पूरी दिखने लगेगी और इस तरह से उसने हाफ पौर्टेट बना कर दी अमीना को और कहा कि इसको मिरर में तका कि जब आप देखेंगे तो आप देखोगी कि ये उसकी फूल इमेज देखने लगी तो अमीना ने जब ठीक है बाए तो उसने भी उसको एक 100 रुपीस का ही नोट दे दिया वो लिए तो आधा अमाउंट है ठीक है तो इस नोट को आप मिरर में लगा कर देखी आपको दूसरा 100 का नोट भी देख जाएगा आपका अमाउंट पूरा हो गया तो इस वासदा केट फॉर टैट स्टोरी इन क्लास 3 जिसमें आपको mirror half image बताएगे निए जीस में बताएगा थी eyes यसको अगर हम mirror में लगा के देखे तो वो पूरी हमको दिखती है जैसे हमने आपको यह girl वाली image दिखाई जिसको अगर आप mirror image लगा कर इस तरह से देखेंगे तो यह आपको full image दिखेंगे तो यह image जिसको हम कहेंगे mirror half image जो सीशे में देखने से पूरी देखेंगे अब जैसे इसी image को अगर हम unfold करें तो हम देखेंगे बीच में एक line बन रही है जहां से मैं paper fold किया था इस fold करने वाली line को ही हम कहते है mirror half line जिस line से हमारी image इस तरह से half part नम हट जाए जिसको mirror में देखने से वो पूरी देखने लगे उसको mirror half line कहते हैं या इसी line को हम कहते है line of symmetry जो कि हम यहाँ पर आप लिखके दिखाया है line of symmetry जैसे दूसरी image देखने जैसे यह है इसको अगर हम mirror में लगा कर देखें तो यह हमको full image देखने लगी इसमें mirror में आप देखेंगे यह आपको full दिख रहा है diamond और इसको unfold करके देखेंगे तो यह आपको इस तरह से diamond दिखेगा तो अब इसमें जो बीच में यह जो line बन रही है यह है इसकी mirror half line यह line of symmetry अब देखें line of symmetry का मतलब क्या हुआ वो line जो किसी भी safe को दो बराबर भागों में बाटती है half दो पार्ट करते इसलिए mirror half का गया तो और वो दो भाग ऐसे होते जो एक दूसरे को पूरा overlap कर लेते हैं कहीं से भी extra नहीं निकलते जैसे हमने एक paper लिया जैसे यह paper इसको अगर हम इधर से fold करेंगे तो यह half हो गया और इसमें दौनों half ने एक दूसरे को पूरा cover कर लिया इसी तरह से इसको हमने इधर से fold किया यह भी half हो गया और दौनों half ने इसको पूरा overlap कर लिया गवर कर लिया लेकिन अगर हम इसी half को तो यह जो दौनों line होई horizontal और vertical lines जो होई यह इसकी mirror half line और line of symmetry होई तो एक shape में एक से जादा line of symmetry हो सकती है अब इसी shape को अगर हम इस तरह इसे fold करें तो आप देखेंगे यह half तो हो गया दो पार्ट हाफ आधा आधा यह होगया आधा यह आधा यह लेकिन यह दोनों पार्ट एक दूसरे को पुरा overlap नहीं कर रहे हैं अलग अलग जाना है तो इसको हम mirror half नहीं कहेंगे यह जो line है इसको हम line of symmetry नहीं कहेंगे जो diagonal line of symmetry line बनी है इसको line of symmetry नहीं कहेंगे देखिए आप इसको mirror में लगाकर अगर हम इस line से paper को mirror में लगाते हैं तो यह paper हमको original shape में नहीं देखता है जिस तरह से जो मारा paper था वो paper नहीं देखता है अलग shape इसका हमको दिखने लगता है और अगर हम इसको इधर से fold करके mirror में लगा तो हमको अपना फुल पेपर यह दिखने लगा जासा हमार पेपर औरिजनल था तो इस तरह से जो मिडर हाफ होते हैं वो दो हाफ ऐसे होते हैं जो एक दूसरे को पूरा ओवरलेफ करते हैं ठीक है यह मिडर हाफ नहीं होगा इसको मिडर हाफ करने के लिए या तो हम इसको यह mirror half line या इसकी line of symmetry कहलाई है अब ऐसे कुछ image colorful होती है जैसे यह है इसको अगर हम बीच से fold करें तो यह half तो हो गया इसने एक दूसरे को overlap कर लिया दोना पार्ट लेकिन आप देखेंगे यह इधर पर आपको pink color दिख रहा है और इसके पीछे इधर yellow color है तो अगर हम mirror में दौनों साइड yellow color दिखा रहा है शेप वही बन जा रहा है लेकिन दौनों साइड yellow color दिखा रहा है जबकि original में इसमें एक साइड yellow है और एक साइड pink है तो शेप की color scheme भी उसको mirror half होने से रोब देगी यह जो line है यह line of symmetry इसकी नहीं कहलाएगी इस shape की क्योंकि दौनों में color अलागला तो color scheme की बजाए से line of symmetry चेंज हो जाती है या हड़ जाती है तो यानि इस shape में यह line of symmetry नहीं कहलाएगी ओके अंडरिस्टोड तो यह तो line of symmetry अब जैसे यह shape आप देख रहे हैं यह पूरा shape है अब इसको अगर हम 20 से fold करें और इसको मिरर में देखेंगे तो यह हमको पूरा दीखेगा यह हमारा जिस तरह से crown था background mirror में हमको पूरा देखने लगा तो यह जो है जो line हमारे shape को दो बराबर ऐसे भागवां बांट रही है जनको हम mirror में देखने पर जिस line पर mirror को रखने पर यानि अगर हम यहाँ पर mirror रखने तो यह means हमको पूरी देखने लगती है तो यह line जो बनी इसको हम line of symmetry या mirror half line कहते हैं तो अब आपको mirror line half line समझ में आ गिया तो पिछले चेप्टर में आपने अभी half और quarters पढ़े हैं तो half का मतलब हुआ आधा तो जब आप morning assembly में line में लगते थे श्कूल में इसको लुखले होते थे तो जब आपको इंस्ट्रक्शन दिया था यह हो गया इसका half turn इसको हम कहेंगे half turn इसी तरह से जैसे यह arrow है इधर show और आए अगर इसको हम गुमा कर इस तरह से कर दें तो यह वो गया इसका half turn यह जो हमारा शेप है जिस position में था उसके अकोजिट पोजिशन में पहुंच जाए तो उसको कहते हैं half turn ओके understood तो इस तरह से हम देखते हैं कि कुछ shape जो है वो half turn होने पर change हो जाते हैं को shape half turn करने पर change नहीं होंगे जैसे यह है इसको अगर हम half turn करेंगे तो यह हमको different दिखने लगेगा यानि यह नीचे से time grace का गया और इधर से यह दीख रहा है इस तरह से half turn करने पर change हो गई इसी तरह से यह arrow यह अभी इस तरफ है अगर मैं इसको turn किया तो यह arrow का मुझ साइड हो गया यह half turn हुआ तो यह इसके पर लिए थे यह एक rectangle का safe हो गया अगर इसको हम ऐसे रखे हैं और इसको हम घुमा दें हाव यह अभी यह वैसे ही दिख रहा जैसे पहले दिख रहा था तो इस तरह के शेप में कोई change नहीं आएगा इसी तरह से अगर हम कोई square ले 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 या circle ले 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 उनको अगर हम half turn करें तो उनमें कोई change नहीं आता है जब आप देखते हैं कि जब हम किसी भी चीज़ को एक पूरा round घुमाते हैं तो यह एक circle form करता है इस तरह से जैसे घड़ी में minute hand है एक round पूरा करता तो एक circle form होता है तो आपको पता है circle में 360 degree होते हैं तो जो हम half turn करते हैं इसका मतलब यह turn 180 degree turn होता है यह हमारा जो शेप इस तरह से था यह न और इसको हम निट turn किया तो यह नीचे के side में आ गया तो यह जो rotation हुआ यह 180 degree का rotation हो गया understood तो यह होता है half turn तो I hope you have understood now half turn and half line okay now we will look some questions in our book अब हम बच्चो बुक के page number 73 पर दिये हुए question को देखते हैं इसमें कुछ images दी हुई हैं हमें यह बताना है कि इन images में dotted line से वह two mirror half में divide हो रही है या नहीं हो रही है इस question है which shapes are divided into two mirror halves by the dotted line तो आप इसमें देखेंगे image one है जो dotted line है तो left side dotted line की उपर red color है जबकि mirror image में भी फिर वह red color ही नीचे शो होना चाहिए जबकि नीचे white है तो इससाब से जो हमारी image one है वह mirror half नहीं होगी okay तो जो image one है यह हमारी mirror half नहीं है इसका देखें image two में अगर हम left side देखें paper pole जिस तरह से उसी तरह से mirror half में right side में भी होना चाहिए लेकिन इसमें भी नहीं है तो इस तरह से हमारी image two भी mirror half नहीं होगी इसके बात image three leaf में है तो leaf पर देखें आप left side का part ज्यादा दिख रहा है right side का part कम दिख रहा है इसलिए हमारी जो image three है यह भी mirror half नहीं होगी क्योंकि आपको बताया गया है कि mirror half वो image होती है वो पार्ट होता है लाइन होते हैं जिसमें दोनों side की image same होती है अब देखें जो image number four है इसमें आप देखेंगे left side में blue color है और right side में white है तो इस इसमें देखें दोनों side same दीख रहा है हमारी image जो five है यह mirror half होगी इसी तरह से image six भी mirror half होगी image seven में भी mirror half होगा क्योंकि इसमें दोनों side एक जैसा दीख रहा है image eight में भी देखें दोनों side ऊपर और नीचे dotted line के both side एक जैसा दीख रहा है तो image eight भी mirror half होगी अब देखें जो image nine है इसमें भी बटरफ्लाई है लेकिन इसमें जो mirror half की line है या जो dotted line है वो horizontal है जिस वजह से यह mirror half नहीं होगा अगर यह line वर्टिकल होती इस तरह से तो यह इसको mirror half कर देती लेकिन ऐसा नहीं है इसकाद image 10 में आप देखेंगे जो उपर के side में red और green color है तो mirror में भी नीचे red और green ही शो होना था यह लेकिन इसमें green सो हो रहा है तो यह भी हमारी mirror half नहीं होगी इसकाद image 11 में भी mirror half नहीं होगा तो यह हमको same part दूसरे side का नहीं दिखेगा इसलिए हमार image 11 भी mirror half नहीं होगी image 12 भी mirror half नहीं होगी क्योंकि दोनों side एक जैसा नहीं है जो image 13 है यह mirror half हमारी हो जाएगी लेकिन image 14 नहीं होगी image 14 में जो dotted line बनी है वो fist के tail से बनी होगी है तो यह mirror half नहीं होगी इसका image 15 है यह भी हमारी mirror half हो जाएगी तो हमारी जो जो images mirror half होगी वो है shapes that are divided into two mirror halves by the dotted line are shape no.5 shape no.6 shape no.7 shape no.8 shape no.13 shape no.15 so these shapes are mirror are divided into two mirror halves by the dotted line okay now look other mirror game in it you are seeing here is a picture of a dog you can place a mirror on the dotted line then the part of the dog to the right of the line will be hidden behind the mirror what you will see is lie by a so here is dotted line if you have a mirror mirror then mirror face is left side so right side part so right side part so that you get shape b also tell which part of the picture will be hidden when we keep the mirror on the dotted line तो अब आप यहाँ देख रहे हैं आप दो dotted line दिख रही है एक vertical dotted line दिख रही है जो कि यह खड़ी line है और एक horizontal लेट्यू लाइन है तो आपको इन dotted line में responsible mirror place करेंगे जैसे कि b side की image हमको दिख रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि जो हमारा b image में left side का part दिख रहा है वही right side में भी दिख रहा है और यह part हमको जो हमारी vertical dotted line है यानि यह बाली इस पर जब हम mirror place करेंगे तो हमको b shape दिखेगा mirror में तो अब जब mirror हम place कर देंगे जिसका face जो है वो left side होगा तो right side का part जो हो hide हो जाएगा और left side का part हमको mirror में so होगा तो we will keep the mirror on a vertical dotted line to get shape b right part of the image will be hidden if we keep the mirror on a vertical dotted line तो इस vertical dotted line पर जो हम mirror रख देंगे तो हमें यह वाला part जो हमारा यह यह दर का part हो हाइड हो जाएगा इसना यह सारा part हाइड हो जाएगा और यह वह हमको left side का part so होगा okay now अब यहां पर दिखी कुछ images दिए गए इनमें भी आपको यह बताना है जो white box में images है इनमें आप कहां पर mirror प्लेस करेंगे जिससे कि हमको left side का image जो हो होने लगे तो इसमें आप देखेंगे जो white first one है जिसका see image दिख रहा है हमको इसमें आप देखेंगे किसका move दिख रहा है left side से और वही part इसमें दिख रहा है तो इसमें जो हम mirror place करेंगे वो position होगी यह वाली यहां से हम इसमें mirror place करेंगे तो इसमें जो हम mirror place करेंगे first image में वो इदर से इस तरह से यह mirror image करेंगे यह image में आपको दिखा रहें है इस topics when we dream by onion is a light जिसमें हमको d shape दिख रहा है इसमें आफ देखेंगे क् we smile लुदेखेंगे तो यही जो क्योंको इस image में दिख रहा है नौ आप दिखिए एमेज आपको कैसे दिख रही है इसमें जब आप mirror place करेंगे तो इसकी position यह जी घी जए इस तरह से हम mirror place करेंगे तो हमको यह e shape दिखेगा इसके बाद जो f shape है तो f shape में देखिए आप जो हमको यह mu side का दिख रहा है यदि East side का दिख रहा है यानि mirror का फेश हम इस तरफ को रखते हुए जो है cd line हम यह mirror place करेंगे जो कि dotted line से इस image में दिखाया गया तो हमको यह f image show हो गया, अब देखिए, वैंकी has made a red and white shape, make a line on the white box where you will keep a mirror to get the shape, look at how the line is drawn in the first box to get the picture next to it, तब इसमें देख रहे हैं कि यह जो a image है, a image में dotted line बना देने से हमको यह वाली mirror image show हो रही mirror में, यह जो मारे mirror में left side दिखेगा, उसी तरह का right side में हमको mirror में right side का push, image दिखेगा, तो अब B में आप देखिए, कहां पर place करेंगे mirror, जिससे कि हमको यह वाली image show हो, तो देखिए हमने इस image में आपको दिखाया है, बी के लिए, इस image में दिखाया है, इस dotted line से हमने जब mirror को place करेंगे, जबकि mirror का face इस side होगा हमारा mirror, तो हमको यह वाली image दिखेगी, इसी तरह से, C के लिए हमने यह वाला image दिखाया है, इसमें यह dotted line से दिखा रहे हैं, कि mirror का face इस तरफ होगा, तो हमको यह वाली image, C वाली image दिखेगी, इसी तरह से, D के लिए, हमने यह dotted line दिखाई है, यह D वाला shape के लिए है, जिससे यह पता चल रहा है, आपकी mirror का face इस तरफ है, तो हमें यह वाली image दिखेगी, और E को देखने के लिए, जो white box में हमने इस तरह से dotted line ड्रॉ किया है, जिससे कि हमको यह shape मिलेगा, यह E shape के लिए, यह dotted line पर mirror place किया गया है, और जो mirror का face है, वो इस side में, ओके? अब देखे, half a turn, half a turn आपको यह से बताया, कि आप जिस position में, उसके opposite position में image को shape को कर देना, वो half turn कहलाते हैं, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं, जो boys की तीन images है, एक boys सीधा हाथ उपर करें खड़ा हुआ है, एक लेटा हुआ है, और एक upside down है, तो जो upside down वाला है, यह half turn है, इसके जो उपर था, half वो नीचे आ गया, और पैर उपर से ला गया, तो यह half turn हो गया, और जो लेटा हुआ हुआ है, यह one four turn होगा, जैसे आपने इसमें एक story पढ़ी है, कि एक राजा की पास locker था, locker में जो ताला था, उसमें इस तरह ऐसे pattern बना हुआ था, तो जब वो अपनी locker को खोलता या बंद करता था, तो कि वो half turn में खोलता था, और half turn में lock होता था, तो दौनी position में सेम उसको सो होता था, तो इस समस्या, इस से राजा भूल जाता था, कि उसने locker lock किया या नहीं lock किया, तो इसके लिए, उस के daughter ने locker के एक साइड में डॉट बना दिया, उस pattern पर एक साइड डॉट बना दिया, तो open position वो डॉट उपर आता था, और lock position वो डॉट नीचे आ जाता था, जिससे राजा, वो पता से लिए जाता था कि हमारा lock, ये locker जो हो लॉट हो गया है, तो कहने का अतलब ये जो half turn होता है, वो half turn जो है upside down position या opposite position होती है, जिस position में हम हैं, उसके opposite हो जाना, जैसे उपर इसमें dot उपर दिखे राता, half turn टे dot नीचे आ गया, इसी तरह से, जैसे ये बच्चा सीधा खड़ा हुआ है, ठीक है, फिर इसने, देखेंगे next image में ये late गया, तो ये one fourth turn हुआ, और इसका ये upside down हो गया, ये हो गया half turn, ये क् आपको ये बताना है कि, guess which of the shapes below would look the same after half a turn, तो ये जो shape बने हुए है, ये shape मैं से, कौन से shape जो है, वो, half turn के बाद भी same दिखेंगे, तो देखेंगे, कौन सा shape की position क्या होती, half turn के बाद, देखें, ये half turn के बाद as it is रहेगा, ये भी half turn के बाद same रहेगा, circle भी half turn के बाद same रहेगा, ये वाला rectangle भी half turn के बाद same रहेगा, triangle की position change हो गई, ये न, इसी दरह से hexagon भी same रहेगा, लेकिन pentagon की position change हो गई, तो जो shape same रहे रहे हैं half turn के बाद में, वो है, ये square, ये green rectangle, फिर ये circle, फिर ये pink rectangle, और इसके बाद ये hexagon, ये shape जो है, वो half turn के बाद भी same रहे रहे हैं, और जिनमें change आ रहे हैं, वो है triangle और pentagon, ओके, तो I hope now you have understood the line of symmetry and half turn, thank you.